देहरादून सी खबर सामने आई हैं जिसे सुनकर आप भी ह시रान हो जाएंगे आपने कई दुकानदारों को ग्राहकों को चुना लगाने के बारे में तो सुना भी होगा और कई बार देखा भी होगा कि दुकानधार कई चीजों में घपला करते हैं किसी भी चीज की तै कीमत से जादा कीमत वसूलते हैं लेकिन दहरादून में तो शराफ विक्रेता ने राजी की डीम को ही ठग लिया। दरअसल दहरादून शेयर में शराफ ठेको पर ओवर रेटिंग की लगतार शिकायते मिल रही थी। जिसके चलते संग्यान लेते हुए जिलादीकारी एक ठेके पर पहुँचे और समान ने खरीदार की तरह लाइन में लगकर शराफ खरीदने लगे। उन्हाने जो शराफ खरीदी उसकी कीमत 660 रुपे थी लेकिन उनसे 680 रुपे वसूले गए। जिसके बाद जिलादीकारी की निर्देश पर तुरंत करते हुए जनपत में बड़े पैमाने पर चापे मारी शुरू हो गई। वहीं जानकारी मिली है कि एक ग्राहक को 200 रुपे की बियर की बोतल 210 रुपे में बेची गई। जो निर्धारित मूले से 10 रुपे जादा थी। वहीं जानकारी मिली है कि इस कारेवाई के बाद खित में सुईकार किया कि उनसे गलती हो गई और आगे से वो ऐसा नहीं करेंगे। निरक्षण के दौरान ये भी पाया गया कि रेट लिस्ट अपने सही स्थान पर नहीं थी। जिससे ग्राहकों को कीमते सही से दिक भी नहीं पा रही थी। इन में दुकान के खुलने और बंद होने का समय भी नहीं लिखा था। करमचारियों के पास कोई पहचान पत्र नहीं था। रजिस्टर में कटिंग और फ्लूट का इस्तमाल किया गया था। सफाई विवस्था भी ठीक नहीं थी। यहां तक कि सेल्समेन का वियवार उपभोकताओं के प्रती बेहद पैर इस खबर में वस इतना ही ऐसी ही तमाम खबर को जाने के लिए देखते रही है भारत एक्सप्रेस।